Welcome to banking process guys. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Life Insurance के बारे में। जब भी कोई इंडिविजुअल Life Insurance के लिए पॉलिसी बाय करता है तो उनके माइंड में बहुत सारे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाते हैं। कौन सी पॉलिसी हम बाय करें, कौन सी पॉलिसी में invest करें और कौन सी कंपनी हमारे लिए बेस्ट है। तो गाइस यही कंफ्यूजन अगर आपके माइंड में भी है तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा आप अपने लिए बेस्ट पॉलिसी कैसे सिलेक्ट करेंगे, बेस्ट कंपनी को आप कैसे सिलेक्ट करेंगे, टोटल डिटेल इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार आपने विजिट किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको बैंकिंग, Insurance और क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले। Life insurance को हम बिल्कुल भी हल्के में नहीं ले सकते। अगर पॉलिसी होल्डर को इन फ्यूचर कोई हो जाता है तो उस दिन उनका क्लेम पास होना चाहिए। अगर कंपनी ने उस दिन पैसे देने से मना कर लिया तो आज हमारा जो Insurance लेना है वो भी वेस्ट है और पूरी तरह से हम अपने family का फ्यूचर सिक्योर नहीं कर पाए। इसलिए गाइस आप जब भी पॉलिसी को बुक करते हैं, Insurance को बाय करते हैं या फिर आप Insurance में invest करते हैं, मेजरली आपको तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए: claim settlement ratio, amount settlement ratio और claim rejection ratio. Claim settlement ratio ये बताता है कि कंपनी है वो कितने क्लेम को सेटल कर रही है। थ्रू एग्जांपल अगर कंपनी के पास में 100 क्लेम आ रहे हैं और उन क्लेम में से 98 क्लेम का पैसा कंपनी पास कर रही है तो कंपनी का क्लेम सेटलमेंट रेशियो 98% हो जाएगा। लेकिन गाइस बात यहां पर ही नहीं रुकती है, कंपनी अपने छोटे-छोटे क्लेम को पास करके अपना क्लेम सेटलमेंट रेशियो है वो इंक्रीज कर सकती है। इसलिए हमें सेकंड पॉइंट को भी देखना होगा, amount settlement ratio. Amount settlement ratio हमें बेसिकली बताता है कि कंपनी कितने अमाउंट के क्लेम को सेटल कर रही है। थ्रू एग्जांपल अगर हम समझे कि कंपनी के पास में 100 क्लेम आ रहे हैं और 100 क्लेम की प्राइस है वो 10 करोड़ रुपए है, 10 करोड़ रुपए में से 2 क्लेम है वो 50-50 लाख के हैं, उन क्लेम को कंपनी रिजेक्ट कर लेती है और 9 करोड़ के क्लेम को पास कर लेती है। तो ऐसी स्थिति में कंपनी का जो भी अमाउंट सेटलमेंट रेशियो है वो 90% हो जाएगा। तो गाइस किसी भी कंपनी में Insurance बाय करने से पहले आप उसका अमाउंट सेटलमेंट रेशियो भी देखें। अगर अमाउंट सेटलमेंट रेशियो 95% से अबव है, 90 से अबव है तो वो कंपनी आपके लिए बेस्ट हो जाती है। उसके बाद में आप थर्ड पॉइंट पर नजर डालेंगे तो आपको देखना होगा क्लेम रिजेक्शन रेशियो। ये कंपनी के क्लेम जो भी रिजेक्ट होते हैं उनको बताता है। ये रेशियो आपका 1% से ऊपर नहीं होना चाहिए।
इनके अलावा आप कंपनी का एयूएम भी देख सकते हैं, एसेट अंडर मैनेजमेंट। इसका मतलब ये होता है कि कंपनी कितना पैसा है वो मैनेज कर रही है। एंड ऑफ द पॉइंट अगर आप देखें तो सॉल्वेंसी रेशियो भी आप देख सकते हैं, कंपनी के पास में लाइबिलिटी से ज्यादा एसेट कितने पड़े हैं ये भी आप कंपनी के बारे में प्रॉपरली देख लीजिए। अब गाइस अगर आप जिस कंपनी के लिए स्टडी कर रहे हैं या फिर जिस कंपनी में आप पॉलिसी को बाय कर रहे हैं उनका claim settlement ratio, claim rejection ratio, amount settlement ratio आपके हिसाब से बेस्ट है तो वो कंपनी आपके लिए बेस्ट हो जाती है। उस कंपनी में आप अपना Insurance है वो बाय कर सकते हैं, पॉलिसी को आप होल्ड कर सकते हैं। तो गाइस फाइनली आपको मैं अगर सजेस्ट करूं कि आपको कौन सी Insurance कंपनी में अपनी पॉलिसी रखनी चाहिए तो Bharti Axa life insurance आपके लिए बेस्ट हो सकती है। क्योंकि गाइस अगर आप इसके क्लेम सेटलमेंट रेशियो पर नजर डालें तो इसका क्लेम सेटलमेंट रेशियो है वो 99.05% है। इसके मतलब क्लेम रिजेक्शन रेशियो भी बहुत कम है। आपके लिए ये कंपनी बेस्ट हो सकती है। और बेसिकली गाइस इसका एक उन्नति प्लान है वो मुझे काफी अच्छा लगा और उस प्लान को जैसे ही मैंने देखा तो अपने लिए मैंने बाय कर लिया है। अब भारती एक्सा के उन्नति प्लान को अगर हम देखें तो यहाँ पर बेसिकली मुझे एक बात यहाँ पर बेहतर लगी, क्योंकि उनका जो भी प्रीमियम है आप जैसे ही पर एनुअल अपना प्रीमियम पे करेंगे, सेकंड प्रीमियम पे करेंगे, जैसे ही आप सेकंड प्रीमियम को पे करते हैं तो थर्ड प्रीमियम आने से पहले ही आपको एस्टिमेटेड 23% का रिटर्न आपके डायरेक्टली अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा। यही बात देखकर मैंने उन्नति प्लान को बाय किया है। तो गाइस मान लीजिए एक लाख रुपए को हम Insurance की प्रीमियम भरते हैं पर एनुअल, यहाँ पर हम एक लाख रुपए का एग्जाम्पल ले रहे हैं, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग कितना भी प्रीमियम है वो करवा सकते हैं। एक लाख रुपए अगर पर एनुअल हम पे करते हैं तो सेकेंड ईयर भी हमें अपना प्रीमियम पे करना होगा। जैसे ही हम सेकेंड ईयर का प्रीमियम पे करते हैं, थर्ड प्रीमियम आने से पहले पहले हमारे सेविंग अकाउंट में तेईस हजार पांच सौ रुपए एस्टिमेटेड क्रेडिट किए जाएंगे। और गाइस ये पैसे हैं वो जब तक हम अपना Insurance का प्रीमियम पे करेंगे तब तक हमारे सेविंग अकाउंट में क्रेडिट किए जाएंगे। लाइक अगर हम पॉलिसी का टेन्योर की बात करें तो एक साल से पंद्रह साल के बीच में है, पंद्रह साल तक आपको पे करना है और उसका आपको तेईस परसेंट एस्टिमेटेड तेईस हजार पांच सौ रुपए आपके सेविंग अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। गाइस अब जैसे ही आपके पंद्रह साल कंप्लीट हो जाते हैं तो आपका एक साल यहाँ पर होल्ड किया जाएगा। एक साल होल्ड होने के बाद में आपको यहाँ पर इक्यावन हजार पाँच सौ रुपीज है वो भी आने स्टार्ट हो जाएंगे। यानी कि आपके तेईस हजार पांच सौ, इक्यासी हजार पांच सौ रुपए दोनों को अगर हम प्लस करें तो एक लाख पांच हजार रुपए पर एनुअल आपके सेविंग अकाउंट में क्रेडिट किए जाएंगे। गाइस और यहाँ पर सबसे बेस्ट बात क्या है, ये पैसे आप जब तक जियोगे तब तक आएंगे, यानी कि 99 ईयर आपके सेविंग अकाउंट में ये पैसे आते रहेंगे। हालांकि इतना तो कोई जिंदा नहीं रहता, बट गाइस अगर ये प्लान आप अपने आप अगर फादर है और अपने बेटा या फिर बेटी के लिए आप ये प्लान अगर लेते हैं, सजेस्ट हो जाते हैं इस प्लान से, तो आपके लिए काफी ज्यादा बेहतर ये प्लान होगा। क्योंकि गाइस अगर मान लीजिए कोई फादर है अपने बेटा या फिर बेटी के लिए यह प्लान लेता है जिसकी उम्र एस्टिमेटेड फाइव ईयर है, तो उसके नाम पर प्लान होगा। तो स्टार्टिंग में तो जो भी फंड होगा, जो भी तेईस हजार हमारा फंड है, तेईस हजार पांच सौ एस्टिमेटेड, जो हमने एक लाख रुपए का एग्जाम्पल लिया था, तो वो फंड फादर के अकाउंट में क्रेडिट होता रहेगा। जैसे ही फादर को कुछ हो जाता है तो उसके बाद में वो पैसे है वो उनके अकाउंट में भी आने स्टार्ट होंगे। उसके बाद में गाइस जो भी इंश्योर्ड है, यानी कि उसका बेटा या फिर बेटी, तो उनके इंश्योर्ड है, अगर उनको भी कुछ हो जाता है जनरली, तो उसका जो भी नॉमिनी रहेगा उसको यहाँ पर 12 लाख रुपए का इंश्योर्ड किया जाएगा। उसके बाद में ये प्लान कंप्लीट हो जाता है। लेकिन गाइस इस प्लान के साथ में एक आप टर्म राइडर भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप टर्म राइडर ऐड कर सकते हैं तो हमने एक लाख रुपए का एग्जाम्पल लिया है, वहां पर आपका प्रीमियम है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, दो या फिर तीन हजार रुपए एक्स्ट्रा आएंगे, लेकिन आपको इंश्योर्ड है जो भी Insurance का अमाउंट है वो आपको ज्यादा यहाँ पर दिया जाएगा। तो गाइस बेसिकली इस प्लान को अगर हम शॉर्ट में समझे तो जिनके भी बेटे या फिर बेटी कम उम्र के हैं, पांच साल, दस साल, दो साल, तीन साल ऐसी उम्र के हैं, तो उनके लिए ये प्लान बेस्ट है। 99 ईयर तक पैसा है वो आता रहेगा। आपका जितना बड़ा प्रीमियम होगा उतना ही बड़ा आपको रिटर्न यहाँ पर दिया जाएगा। यहाँ पर हमने एक लाख रुपए का एग्जाम्पल लिया है, तेईस हजार पांच सौ एस्टिमेटेड आ रहे हैं, और जैसे ही हम दो लाख लेते हैं तो ये अमाउंट डबल हो जाएगा, चार लाख लेते हैं तो ये अमाउंट उससे भी डबल हो जाएगा। तो गाइस जितना बड़ा आपका प्रीमियम होगा पर एनुअल, उतना ही बड़ा आपको यहाँ पर रिटर्न दिया जाएगा। अब गाइस बेसिकली आपको इस पॉलिसी को लेने के लिए क्या करना होगा, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको विजिट करना है या फिर डिस्प्ले पर ही आपको एक ईमेल आईडी मिलेगी। आपको मैं मोबाइल नंबर भी प्रोवाइड कर लूंगा, आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। जिनका आपको मैं नंबर प्रोवाइड कर रहा हूं ये बेसिकली Bharti एक्सा के एम्प्लॉय है, ये आपको सजेस्ट कर लेंगे और आपको प्लान कैसे बाय करना है, आप पॉलिसी कैसे करेंगे, ये भी आपको पूरी तरह से कंप्लीट सजेस्ट कर लेंगे। उसके बाद में आप अपनी पॉलिसी बाय कर सकते हैं, आप अपने आप को इंश्योर्ड भी कर पाएंगे। तो गाइस I hope कि ये इंफॉर्मेशन आपके लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव रही होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ में, और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको बैंकिंग, Insurance और क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले।